Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे H1 Gaganyaan mission के बारे में। भारत के पहले human space flight H1 Gaganyaan को वर्ष 2024 के fourth quarter में लॉन्च किया जाएगा। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने एक लिखित उत्तर में इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि क्रू मेंबर की सुरक्षा के लिए Gaganyaan वन मिशन से पहले दो मानव रहित उड़ानें निर्धारित की गई हैं। इनको विभिन्न उड़ान स्थितियों में टेस्ट किया जाएगा, जिसमें मुख्य मिशन के समय किसी प्रकार की कोई तकनीकी समस्या ना हो। मानव रहित उड़ान के बारे में अगर बात करें तो human space flight H1 Gaganyaan से पूर्व जिन दो मानव रहित उड़ानों को प्रस्तावित किया गया है, उनमें से एक को अगले साल की अंतिम तिमाही में टेस्ट किया जाएगा, यानी कि 2023 की अंतिम तिमाही में। इसे G1 mission नाम दिया गया है। दूसरे G2 mission को 2024 की दूसरी तिमाही में लॉन्च किया जाएगा। G1 mission का उद्देश्य मानव रेटेड प्रक्षेपण यान, orbit module test, mission management, संचार प्रणाली आदि की टेस्टिंग करना है। यह मिशन एक ह्यूमनाइड पेलोड को ले जाएगा। Gaganyaan mission के बारे में अगर बात करें तो Gaganyaan भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि isro का एक स्पेस मिशन है, जो 2022 में प्रस्तावित था, लेकिन कोविड के कारण यह मिशन 2024 के fourth quarter में लॉन्च किया जाएगा। इसके तहत तीन स्पेस मिशन को स्पेस में भेजा जाएगा। isro के geosynchronous satellite launch vehicle GSLV के एम के थ्री द्वारा इस मिशन को लॉन्च किया जाएगा। इस लॉन्च के साथ भारत अमेरिका, रूस, चीन के साथ एक विशेष क्लब में शामिल हो जाएगा। इन तीन मिशनों में दो मानव रहित होंगे, जबकि एक मानवयुक्त मिशन होगा। मानव मिशन में एक महिला सहित तीन अंतरिक्ष यात्री होंगे। Gaganyaan की अगर बात करें तो भारतीय मानवयुक्त अंतरिक्ष यान है ये। अंतरिक्ष कैप्सूल तीन लोगों को ले जाने के लिए तैयार किया गया है और उन्नत संस्करण डॉकिंग क्षमता से लैस किया जाएगा। अपने पहले मानवयुक्त मिशन में यह 3.7 टन का कैप्सूल तीन व्यक्तियों के दल के साथ सात दिनों के लिए 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर पृथ्वी की परिक्रमा करेगा। कक्षीय वाहन को isro के भूस्थिर उपग्रह प्रक्षेपण यान मार्क थ्री पर लॉन्च करने की योजना है। अगर Gaganyaan के इतिहास की बात करें तो Gaganyaan का विकास 2006 में शुरू हुआ था। अंतरिक्ष में एक सप्ताह गुजरने में योग्य मर्क्यूरी क्लास अंतरिक्ष यान के समान एक साधारण जहाज तैयार करने की योजना थी। ये दो अंतरिक्ष यात्रियों को ले जाने के लिए और पुनः प्रवेश पर पानी में उतरने के लिए बनाया जाना था। मार्च 2008 तक डिजाइन को अंतिम रूप दिया गया और वित्त पोषण के लिए भारत सरकार को प्रस्तुत किया गया था। भारतीय मानव अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम के लिए धन फरवरी 2009 में स्वीकृत किया गया।
प्रारंभ में कक्षीय वाहन की पहली मानव रहित उड़ान 2013 में होने की संभावना थी। Gaganyaan स्पेस कैप्सूल रिकवरी प्रयोग के डिजाइन पर आधारित है। isro ने जनवरी 2007 में 550 किलो का अंतरिक्ष रिकवरी कैप्सूल लॉन्च किया था। अब हम बात करेंगे भारत के आगामी स्पेस मिशन के बारे में। इसमें से एक है वीनस मिशन। isro ने ही शुक्र के लिए एक मिशन की योजना बनाई है जो वीनस के लिए भारत का पहला मिशन होगा। इसके अलावा आदित्य एल वन मिशन, isro ने सूर्य से जुड़े अनुसंधान के लिए आदित्य एल वन मिशन की तैयारी की है, जो सूर्य के लिए भारत का पहला मिशन होगा। यह सूर्य और पृथ्वी के बीच एल वन के लिए प्रस्तावित है। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.